बश्कार बच्चों, कक्षा के प्रतम वाशा ही दे आजम पाँच्वा पार सच्ची मित्रता के शब्दार्थ को पढ़ेंगे बच्चों आपकी पाठी पुस्तक गुलमोहरती निकालें, उसमें से पेच नमबर 40 निकालें, अब हम शब्दार्थ को पढ़ेंगे दंड सजा, अत्याचारी अन्याय करने वाला थर्डवन, निर्दोष, जिसका दोष ना हो इजाजत, अनुमती, आज्या अवी हाँ पर पेच नमबर 40 न में देखी बच्चों हाजिर उपस्तित, मिसाल उदाहरन इनकार करना, मना करना जल्लाद, जल्लाकार्थ है फांसी पर चड़ाने वाला व्यक्ती मंत्रमुक्ध, मोहित बच्चों अब हम शब्दार्थ को एक बार फिर से पढ़ेंगे दंड सजा, अत्याचारी अन्याय करने वाला निर्दोष, जिसका दोष नहो, इजाज़त, अनुमती आज्या हाजिर उपस्तित, मिसाल उदाहरन इनकार करना, मना करना जल्लाद, पांसी पर चड़ाने वाला व्यक्ती मंत्रमुक्ध, मोहित यहाँ पर नीचे देखी बचों, मुहावरा प्राण नियुचावर करना, जान देना बच्चों यहाँ पर देखें, अभ्यास, आईए बाचीत करे में से हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर आपको तीन कोशन्स दिया गया है फर्स्ट कोशन है युनान की राजधानी का नाम बताईए क्या था? एथिन्स युनान की राजधानी एथिन्स है दोनों मित्रों के नाम बताईए पितियस और डामन डामन की अंतिम इच्छा क्या थी? डामन की अंतिम इच्छा अपने परिवार से मिलना था बच्चो बाप शक्धार्द को ग्लासबत में लिखिए